Hello everyone, welcome to HVS Studies. तो दोस्तों आज रहेगी 11 सितंबर। 11 सितंबर की सेकंड शिफ्ट आपकी कंप्लीट हो चुकी है। सेकंड शिफ्ट में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम उन सभी क्वेश्चंस को फुल डिटेल में कवर करेंगे। मैक्सिमम क्वेश्चंस हमको मिल गए हैं, करेक्ट क्वेश्चंस हैं, 100% रियल क्वेश्चंस रहेंगे। जो क्वेश्चंस एग्जाम्स में बने हैं उन्हीं क्वेश्चंस को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। एनालिसिस की वीडियोस की फ्री में पीडीएफ पाने के लिए हमारे Telegram Group को आप ज़रूर ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया, who was the founder of the Servants of Indian Society. Servants of Indian Society के संस्थापक कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। जो हमारा रिवीजन का पार्ट था वहीं से बिल्कुल सेम क्वेश्चन आपका ये पूछा गया है। आप देख सकते हैं सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी को गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा फाउंड किया गया था। अगर बाकी का रिवीजन कर लें एक बार तो ब्रह्मो समाज को राजा राम मोहन रॉय ने फाउंड किया था, प्रार्थना समाज को आत्माराम पांडुरंग ने, आर्य समाज को दयानंद सरस्वती ने, रामकृष्ण मिशन को स्वामी विवेकानंद ने, सत्य शोधक समाज को ज्योतिबा फुले ने, अलीगढ़ मूवमेंट को सैयद अली अहमद खान के द्वारा, आत्मीय सभा को राजा राम मोहन रॉय ने, तत्वबोधिनी सभा को देवेंद्र नाथ टैगोर ने, हिंदू महासभा को मदन मोहन मालवीय ने, अनुशीलन समिति को सतीश चंद्र बसु ने और जुगंतर को बारीन्द्र कुमार घोष के द्वारा फॉर्म किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है फॉर्मेशंस का, जहां से एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया, who is the author of the book the story of my experiments with truth. The story of my experiments with truth पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप सबको पता है महात्मा गांधी की एक फेमस बुक रहती है जो एग्जाम्स में अक्सर देखी जाती है। ये भी क्वेश्चन हमारा रिवीजन से ही आया है, सेम रिवीजन हमने करा था, आपको बताया भी था, जिसमें महात्मा गांधी की बुक रहेगी माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ। और भी इनके द्वारा बुक को लिखा गया है जिसमें हिंद स्वराज और की टू हेल्थ भी शामिल है, और पाथवे टू गॉड जो पुस्तक है, जो बुक है, वो भी महात्मा गांधी की ही रहेगी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की है इंडिया विंस फ्रीडम गुब्बारे खातिर। मनमोहन सिंह की रहेगी चेंजिंग इंडिया, जवाहरलाल नेहरू की डिस्कवरी ऑफ इंडिया और glimpses of world history, Pranab Mukherjee की challenges before the nation, saga struggle and sacrifice, Sarojini Naidu की है golden threshold, the broken wings and songs of life, Subhash Chandra Bose की रहेगी the Indian struggle of 1920 to 1942 और एन इंडियन पिलग्रिम, ममता बनर्जी की है my unforgettable memories, APJ Abdul Kalam की विंग्स ऑफ फायर जो कि अभी तक 4 से 5 बार ऑलरेडी एग्जाम्स में पूछी जा चुकी है।
इंडोमिटेबल स्पिरिट और इग्नाइटेड माइंड। दादा भाई नौरोजी की रहेगी poverty and un British rule in India, V D Savarkar की the Indian war of independence of 1857, Rajendra Prasad की इंडिया डिवाइडेड, बाल गंगाधर तिलक की गीता रहस्य और the Arctic home in the Vedas. जो भी आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं उसमें से 60 टू 70 परसेंट क्वेश्चंस जो हम ये आपको रिवीजन प्रोवाइड कराते हैं, जो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं, यहाँ से देखने को मिल रहे हैं। दो के दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन से ये आपके आज पूछे गए हैं। आगे बढ़ते हैं। अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि सिर्फ 79 रुपीस में आप सभी के लिए एक ई बुक तैयार करी गई है जिसमें लास्ट एट मंथ का करंट अफेयर आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। इसमें टोटल 2000 प्लस करंट अफेयर के क्वेश्चंस रहेंगे। हर मंथ का आपको सेपरेट मिलेगा करंट अफेयर, जनवरी का, फरवरी का, अगस्त तक का सभी आपको करंट अफेयर के क्वेश्चंस मिलेंगे। और सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट इसलिए रहेगा क्योंकि क्वेश्चन के साथ आपको फुल एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएगी। तो बिल्कुल गेम चेंजर ई बुक है आपके एग्जाम्स के लिए। आगे जो आपके एग्जाम्स होंगे उनमें भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। ये आपको अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। अगर डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर हमको डायरेक्टली मेल भी कर सकते हैं। फिर एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी रिवीजन से सेम डिक्टो क्वेश्चन पूछा गया, the second edition of Khelo India Youth Games were organised in. तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का दूसरा संस्करण कहां पर आयोजित हुआ था? तो इसमें पुणे महाराष्ट्र आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। सेम क्वेश्चन हमने कवर किया था, ये हमारी स्लाइड थी जिसमें हेडक्वार्टर जो था वो आपका न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। जो फर्स्ट एडिशन हुआ था ये दिल्ली में ऑर्गेनाइज हुआ था, सेकेंड एडिशन आपका पुणे महाराष्ट्र में हुआ। यहाँ पे विनर्स को भी हमने पिछली स्लाइड में कवर किया था, लेकिन यहाँ पे सिर्फ हम ऑर्गेनाइज की बात कर रहे हैं क्योंकि ऑर्गेनाइज का क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। थर्ड एडिशन आपका गुवाहाटी आसाम में हुआ। फोर्थ एडिशन पोस्टपोन्ड हुआ 2022 में, जिसको पंचकुला हरियाणा में ऑर्गेनाइज किया गया और ये हरियाणा के द्वारा आपका जीता गया था। जो फिफ्थ एडिशन है ये आपका 2023 में हुआ, 22 में होना था लेकिन पोस्टपोन्ड होके 2023 में हुआ भोपाल मध्य प्रदेश में, जिसको महाराष्ट्र ने जीता था। तो ये भी तीसरा क्वेश्चन भी हमारा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन से पूछा गया है। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि Lambadi dance from Andhra Pradesh is performed by which tribe. Andhra Pradesh का एक डांस फॉर्म रहेगा लंबड़ी, जो कि किस जनजाति के द्वारा आपका किया जाता है। अब ये आपका आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों स्टेट का डांस फॉर्म है और दोनों की बंजारा जो ट्राइब है उनके द्वारा इस डांस फॉर्म को परफॉर्म किया जाता है।
कुछ बेसिक जो हमारे डांसेज हैं उनको एक बार कवर करेंगे। तो कजरी डांस उत्तर प्रदेश का है, लुद्दी डांस पंजाब का, अंकिया नट आसाम से, लेजिम डांस महाराष्ट्र से, जाता जतिन बिहार से, रौफ जम्मू कश्मीर से, भरतनाट्यम तमिलनाडु से, गिद्दा पंजाब से। भरतनाट्यम पिछली शिफ्ट में ही आपसे पूछा गया था। डोमकच झारखंड से, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से, मोहिनीअट्टम केरला से, सत्रिय आसाम से, भवई राजस्थान गुजरात से और यक्षगाना रहेगा कर्नाटका से। यहाँ पे हम आप सभी को एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहते हैं कि अगर आपको किसी भी टॉपिक की सेपरेट वीडियो देखनी हो तो ऑल STATIC GK टॉपिक के नाम से एक हमारी Playlist है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। उस Playlist में आपको हर एक सिंगल टॉपिक की सेपरेट वीडियो मिल जाएगी। तो उस Playlist को भी अगर आप तैयार कर लेंगे तो आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which university won the third Khelo India University Games? तो तीसरा जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हुए ये किस विश्वविद्यालय ने जीते? ये क्वेश्चन आपका रिपीटेड है, ऑलरेडी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसमें आपका पंजाब यूनिवर्सिटी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन रिपीट हुआ है जिसमें सेकंड रैंक रही गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी की, जो कि है अमृतसर की। इसको ऑर्गेनाइज किया गया उत्तर प्रदेश में। ये भी आपसे पूछा जा चुका है कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ थर्ड खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम, तो उत्तर प्रदेश था। एक बार आपसे पूछा जा चुका है क्वेश्चन कि third Khelo India university games का मैस्कॉट क्या था, तो वो जीतू था, जो कि बारहसिंगा, जो कि क्या है आपका स्टेट एनिमल रहेगा उत्तर प्रदेश का, वो आपका रिप्रेजेंट कर रहा था। तो जीतू भी पूछा जा चुका है, उत्तर प्रदेश भी पूछा जा चुका है, यूनिवर्सिटी भी पूछी जा चुकी है। तो ये तीन चार बार क्वेश्चन आपके यहां से रिपीट हो चुके हैं। Who was the founder of the high dance और फ्यूजन डांस? तो आप सबको पता है, ये क्वेश्चन भी हमारा कवर कराया गया क्वेश्चन है कि हाई डांस और फ्यूजन डांस किसके द्वारा आपका दिया गया था। तो ये आपका उदय शंकर, पंडित उदय शंकर जो हैं वो आपके फ्यूजन डांस से रिलेटेड हैं, फ्यूजन से रिलेटेड हैं और इनके द्वारा ही फ्यूजन जो है वो फेमस किया गया था। Who was the first speaker of the Lok Sabha? Lok Sabha के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, जीवी मावलंकर क्या थे, पहले स्पीकर थे लोकसभा के। अगर रिवीजन की बात करें तो आप इसमें देख सकते हैं first speaker of the Lok Sabha GV Mavalankar रहेंगे। पहले इंडियन जो स्पेस में गए थे वो थे आपके राकेश शर्मा। पहले इंडियन कमांडर इन चीफ रहेंगे जनरल कैरियप्पा। पहले प्रेसिडेंट जिनकी डेथ हुई ऑफिस में डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। पहले फील्ड मार्शल थे इंडिया के एस एच एफ मानिक शाह। पहले इंडियन जिनको नोबेल प्राइज मिला रविंद्रनाथ टैगोर रहेंगे। 1913 में लिटरेचर की फील्ड में इनको नोबेल प्राइज मिला था। इंग्लिश चैनल पार करने वाले थे पहले मिहिर सेन। पहले एजुकेशन मिनिस्टर इंडिया के अबुल कलाम आज़ाद हैं। होम मिनिस्टर थे Sardar Vallabh Bhai Patel. Air chief marshal S Mukherjee थे। नेवल चीफ थे आर डी कटारिया। जिनको पहले पर्सन जिनको परमवीर चक्र मिला वो थे सोमनाथ शर्मा। पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे सुकुमार सेन। तो ये आपको ध्यान रखना है।
फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है और जो हमारी करंट अफेयर की ई बुक है वहां पे ये आपको बहुत डिटेल में हमने क्वेश्चन जो है कवर कराया था। Which Indian grand master score 2700 points in Asian Chess Federation? तो एसीएफ जो आपकी रैंकिंग है उसमें 2700 पॉइंट के साथ कौन सा जो इंडिया के ग्रैंड मास्टर हैं उनके पॉइंट उन्होंने स्कोर किया था, तो वो थे आपके डी गुकेश और इन्होंने विश्वनाथ आनंद से भी ज्यादा स्कोर किया था। इनको player of the year award से भी सम्मानित किया गया है। एक क्वेश्चन फिर आपसे पूछा गया कि music director of the film Sholay in 1975, 1975 की बहुत ज्यादा फेमस फिल्म रहती है आपकी शोले, तो उसके संगीत निर्देशक आपसे पूछे गए तो म्यूजिक डायरेक्टर थे आर डी बर्मन और अगर सिर्फ डायरेक्टर की बात करी जाए तो वो थे Ramesh Sippy. Which port was developed soon after independence to ease the volume of trade on the Mumbai port? तो कौन सा आपका पोर्ट है जिसको इंडिपेंडेंस के तुरंत बाद आपका बनाया गया था, डेवलप किया गया था, जिससे कि जो ट्रेड है वो आसानी से किया जा सके मुंबई पोर्ट से, जो था ईज, मुंबई पोर्ट को ईज मिल सके। तो उसमें आपका कांडला पोर्ट ऑप्शन में था जो आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था, क्योंकि जो पाकिस्तान है वो अलग हो गया था, जो कराची पोर्ट था उससे भी आपका जो ट्रेड था वो किया जाता था, तो कराची पोर्ट जो है वो पाकिस्तान के हिस्से में आ गया था। इस वजह से मुंबई पोर्ट के साथ कांडला पोर्ट को डेवलप किया गया था इंडिया के अंदर डायरेक्ट इंडिपेंडेंस के बाद। अब यहाँ पे पोर्ट्स की बात की गई है तो नवसेवा पोर्ट जिसको जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी बोला जाता है महाराष्ट्र में लोकेटेड है, मरमुगांव पोर्ट है गोवा में, मैंगलोर पोर्ट कर्नाटका में, मद्रास पोर्ट तमिलनाडु में, पारादीप पोर्ट उड़ीसा में, हाल्दिया पोर्ट वेस्ट बंगाल में, मुंबई पोर्ट लार्जेस्ट पोर्ट रहेगा इंडिया का जो कि महाराष्ट्र में लोकेटेड है, तूतीकोरिन पोर्ट तमिलनाडु में, मुंद्रा पोर्ट गुजरात में, इन्नौर पोर्ट तमिलनाडु में, Chennai port second largest sea port है इंडिया का जो कि तमिलनाडु में लोकेटेड है। फिर आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि Vijay Stambh is located in which state of India? Vijay Stambh Bharat के किस राज्य में है? तो ये आपका चित्तौड़गढ़ राजस्थान में लोकेटेड है। आप सबको पता है राजस्थान में आपका विजय स्तंभ रहेगा। Who propose the rule of law? कानून के शासन का प्रस्ताव किसने दिया था? तो ये सबसे पहले आपका जॉन लॉके के द्वारा आपका इसको प्रपोज किया गया था, डाला गया था, बताया गया था। उसके बाद ये पॉपुलराइज किया गया नाइनटीन सेंचुरी में ए बी डीसी के द्वारा, ब्रिटिशर रहेंगे ये। और अगर आपसे पूछा गया अडॉप्ट कहाँ से किया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, तो वो हमारे इंग्लैंड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वहां से बोरो किया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। तो आपका जो भी ऑप्शन था उसके हिसाब से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा।
विजय स्तंभ की यहाँ पे बात की गई है, रिवीजन की स्लाइड में आपको कवर कराया गया क्वेश्चन है। आप देख सकते हैं विजय स्तंभ आपका चित्तौड़गढ़ राजस्थान में लोकेटेड है। अगर बाकी बात करी जाए तो शेरशाह सूरी टॉम्ब है सासाराम बिहार में, हुमायूं टॉम्ब दिल्ली में, बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में, कनेरी फोर्ट मुंबई महाराष्ट्र में, जगन्नाथ पुरी टेम्पल रहेगा पुरी उड़ीसा में, अदय दिन का झोपड़ा अजमेर राजस्थान में, भरतपुर फोर्ट भरतपुर राजस्थान में, नाहरगढ़ फोर्ट जयपुर राजस्थान में, फतेहपुर सीकरी आगरा उत्तर प्रदेश में, शांति निकेतन वेस्ट बंगाल में, बेलूर मठ कोलकाता वेस्ट बंगाल में लोकेटेड रहेगा। Which state has the highest alluvial soil? तो सबसे ज़्यादा जलोढ़ मिट्टी कौन से राज्य में है? तो आपको ऑप्शन में जो मिला होगा उसके हिसाब से आंसर होगा आपका। जो एलुवियल सॉइल है ये पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल और आसाम में आपकी पाई जाती है। अगर इनमें से दो ऑप्शन थे आपके, उत्तर प्रदेश ऑप्शन में था तो वो आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो इंडो जेनेटिक रीजन है, प्लेन है आपका, उसमें मेनली आपका एलुवियल सॉइल जो है वो पाया जाता है। Which state has the lowest population as per census 2011? कौन से राज्य की जन जनसंख्या सबसे कम है? तो आप सबको पता है सिक्किम की जनसंख्या सबसे कम रहेगी और उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे ज़्यादा रहेगी। पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश की और सबसे कम है सिक्किम की। कितनी बार इस क्वेश्चन को हमने कवर किया है। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाली यूनियन टेरिटरी है दिल्ली, लोएस्ट वाली रहेगी Lakshadweep. Highest populated state Uttar Pradesh है, लोएस्ट है Sikkim. Highest urban population Maharashtra की है और इंडिया की 31.2% रहेगी total urban population. Rural population highest रहेगी उत्तर प्रदेश की और आ, इंडिया की इंडिया की जो रूरल पॉपुलेशन है वो है 68.8%। एवरेज सेक्स रेशियो 943 रहेगा। हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाली स्टेट केरला है, लोएस्ट सेक्स रेशियो वाली स्टेट हरियाणा हो जाएगी। हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाली यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी है, लोएस्ट है Daman Diu. Total person literacy rate 74%, male रहेगा 82.14%, फीमेल है 65.46%। हाईएस्ट लिटरेसी रेट वाली स्टेट केरला है और लोएस्ट रहेगी बिहार। ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम्स में बहुत बार पूछे जा चुके हैं। सेंसस की सेपरेट वीडियो भी है, आप उसको कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया वो पूछा गया कि first state to pass advocate protection bill. तो एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल पास करने वाली पहली स्टेट कौन सी बनी? तो वो आपकी राजस्थान बनी। और ये जो हमारी ई बुक है करंट अफेयर वाली, वहां से ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। Who is the author of the book Animal Farm? Animal Farm पुस्तक के लेखक कौन है? तो जॉर्ज ऑरवेल इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था। ये क्वेश्चन हमारा कवर कराया गया क्वेश्चन नहीं रहेगा, ये आपका अलग से क्वेश्चन पूछा गया है।
अगर बुक्स एंड ऑथर की हम बात करें तो निक्ड ट्रायंगल है बलवंत गार्गी की, the struggle in my life Nelson Mandela की, वी इंडियन खुशवंत सिंह की, अ सेक्युलर एजेंडा अरुण शोरेन की, a voice for freedom Nayantara Sehgal की, three decades in parliament Atal Bihari Vajpayee की, Kashmir behind the veil M J Akbar की, सैटनिक वर्सेस सलमान रुश्दी की, पृथ्वीराज रसो चंद बरदई की, आइडल्स सुनील गावस्कर की, मेघदूत कालिदास की, the blind assassin Margaret Atwood की बुक हो जाएगी। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि prohibition of child marriage act was launched in which year, तो बाल विवाह निषेध अधिनियम कब लागू किया गया? 2006, 2006-7 आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। लेकिन अगर आपसे पूछा गया था कि चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट कब आया तो वो 1929 आपका इसमें आंसर था। ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है, हमने कवर भी किया था, उसमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन को भी हमने कवर किया था, जिसमें हमारा पहला ही जो क्वेश्चन था वो आपका था prohibition of child marriage act 2006 का आपका रहेगा। Ancient monument and archaeological sites and remain act 1958 का रहेगा। डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट रहेगा 1961 का। Protection of women from domestic violence act 2005 में आया। प्रोविजन ऑफ पंचायत एक्ट 1996 का रहेगा। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 में, right of children to free and compulsory education act 2009 में, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 में, लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 में, food safety and standard act 2006 में, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में और एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को 1986 में आपका लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया which disease causes bone pain, poor growth and weak bones. तो किस कारण की वजह से जो हमारी हड्डियां हैं उन पे इफेक्ट आता है, बोन से रिलेटेड आपका क्वेश्चन रहेगा। तो रिकेट्स जो बीमारी होती है उस वो कॉज करता है बोन पेन और पुअर ग्रोथ और वीक बोन्स, जो किस कारण की वजह से होता है तो deficiency of vitamin D, vitamin D की कमी की वजह से रिकेट्स बीमारी हमको होती है। फिर माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन से भी लगातार क्वेश्चन बन रहे हैं, पिछली शिफ्ट में भी पूछा गया था, पीछे भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको एक बार आप डिटेल में जरूर कवर कर लें। तो what are the advantages of the micro finance institution, तो इसके इसमें आपका जो ऑप्शंस थे उसके हिसाब से करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी क्या एडवांटेज होता है एक बार उसको छोटा सा देख लेते हैं। तो business and individual became financially empowered so that they can repay their loans. तो क्या होता है, जो बिजनेस हैं या फिर इंडिविजुअल्स हैं वो फाइनेंशियली एम्पावर्ड हो जाते हैं, जिस कारण की वजह से वो रीपे कर सकते हैं अपने लोन्स को। आपसे पिछली शिफ्ट में पूछा गया था कि माइक्रो फाइनेंस जो इंस्टीट्यूशन है इसको रेगुलेट कौन करता है, जिसमें आपका reserve bank of India question का करेक्ट आंसर था।
अब यहाँ पे विटामिन के रिलेटेड बात करी गई है, डिसीज से रिलेटेड बात की गई है, तो एक बार कवर करेंगे, छोटा सा टॉपिक रहता है। वाटर सॉल्युबल विटामिन हैं विटामिन बी और vitamin C. Fat soluble vitamin रहेंगे विटामिन कीड़ा, जिसको विटामिन के ई डी ए भी बोला जाता है। विटामिन ए को रेटिनॉल भी बोला जाता है, जिसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस की बीमारी होती है। विटामिन बी वन को थाइमिन भी बोला जाता है, जिसकी कमी से बेरी बेरी डिसीज होती है। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन भी बोला जाता है, जिसकी कमी से ग्रोथ और बैड स्किन होती है। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालिन भी बोला जाता है, जिसकी कमी से अनीमिया डिसीज होती है। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड, जिसकी कमी से स्कर्वी होती है। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल, जिसकी कमी से रिकेट्स होती है। विटामिन के को फाइलोक्विनिन, जिसकी कमी से excessive bleeding due to injury की परेशानी होती है। तो ये विटामिन से रिलेटेड कुछ आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया वो पूछा गया कि chaote is an allotrope of the, तो चाओट का एक अपरूप है, तो किसका है? तो कार्बन का एक एलोट्रॉप रहेगा आपका चाओट। क्वेश्चन थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है, तो इसको आप क्वेश्चन यही पूछा गया था या कुछ और इससे रिलेटेड क्वेश्चन था, एक बार आप कमेंट बॉक्स में भी टाइप कर देना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, the money value of all final goods and services produced within the country in a year is known as. तो एक साल के अंदर अंदर कंट्री के अंदर जो मनी वैल्यू जो होती है फाइनल गुड्स और सर्विसेज की जो प्रोड्यूस की जाती है एक ईयर के अंदर अंदर, उसको क्या बोलते हैं हम? तो उसको जीडीपी बोला जाता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट उसको बोला जाता है। तो इसमें जीडीपी जो था आपको ऑप्शन में मिला होगा, जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो आपसे पूछा गया क्वेश्चन की why western coast of India receives very high rainfall in summer. तो जो हमारा वेस्टर्न कोस्ट वाला एरिया है इंडिया का, उसमें बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होती है समर्स में, गर्मियों में। किस कारण की वजह से? क्योंकि वेस्टर्न घाट्स की वजह से होता है। वेस्टर्न घाट्स की वजह से जो बूंदें हैं आपकी वो क्या होती हैं, वो लॉन्ग डिस्टेंस कवर करती हैं और उस कारण की वजह से हाई रेनफॉल होती है वेस्टर्न कोस्टल एरिया पे इंडिया के। तो वेस्टर्न घाट्स आपको ऑप्शन में मिला होगा या ऑप्शन के हिसाब से आंसर बनेगा आपका, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो ये टोटल क्वेश्चंस हैं जो आज की शिफ्ट से रिलेटेड हमको मिल पाए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ई बुक बाय करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है। करंट अफेयर वाली ई बुक को तो आप ज़रूर बाय कर लें। आगे अगर कोई और एग्जाम भी आपका आता है तो उसमें भी आपको सेम ई बुक बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, क्योंकि वो उसमें सारे 2023 के अभी तक के करंट अफेयर हमने पूरी तरीके से आपको कवर करा दिए हैं, क्योंकि वहाँ से एग्जाम्स में तो आपको क्वेश्चन ज़रूर बनने हैं। और बाकी हमारे Telegram Group रहेगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री में पीडीएफ आपको वहाँ पे मिलेंगी, एनालिसिस की हर शिफ्ट की आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है। बाकी हमारा जो Playlist है वो तो आपने चेकआउट कर ही लिया होगा ऑल STATIC GK topic के नाम से, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।